नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं Advocate Savikar भारद्वाज और अगर आप भी कोर्ट मैरिज करने का सोच रहे हो या आपका कोई दोस्त, आपका कोई रिश्तेदार कोर्ट मैरिज करने का सोच रहा है तो ये वीडियो ज़रूर देखना, ध्यान से देखना और उनको फॉरवर्ड भी करना जो करना चाहते हैं कोर्ट मैरिज। तो मैं आप लोगों को कानूनी पहलू बताऊंगा, क्या कानून है इसको लेकर। बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया भर में और इस देश के अंदर जो Love marriage करते हैं और Love marriage को कोर्ट मैरिज में तब्दील करना चाहते हैं। क्यों करनी पड़ती है Love marriage कोर्ट मैरिज के अंदर तब्दील? वैसे तो कोर्ट मैरिज कोई भी कर सकता है, सादगी के लिए कर सकता है, कम खर्चा हो उसके लिए कर सकता है, लेकिन फिर भी ये जो कोर्ट मैरिज को करना पड़ता है, जो इसको कानूनी जम, जामा पहनाना पड़ता है, उसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि जब हम Love marriage करते हैं तो माँ बाप मानते नहीं, कोई हमारे ऊपर मुकदमा ना दर्ज हो जाए, कोई हमारे साथ मार पिटाई ना हो जाए, हम साथ रह रहे हैं, तो उसको कानूनी रूप से करने के बाद आपको एक प्रोटेक्शन भी मिलती है कोर्ट से। अगर आप लेना चाहो तो कोर्ट से प्रोटेक्शन वारंट भी मिल जाता है और आपकी शादी के ऊपर जब कानूनी ठप्पा लग जाता है तो आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन मेरा एक सुझाव है, ये करने से पहले जो लोग कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है। मैं एक वकील हूँ और जब कोर्ट में जाता हूँ ना तो मैं देखता हूँ सबसे ज़्यादा केसेस जो आते हैं वो मैट्रीमोनियल केसेस आते हैं। मैट्रीमोनियल से मतलब है बहुत सारे लोग आते हैं जो शादी करवाना चाहते हैं तो वो भी हमारे से संपर्क करते हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शादी तुड़वाना चाहते हैं यानी डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी हमारे से संपर्क करते हैं। हमें तो दोनों तरफ से मिठाई मिलती है, शादी करवाने के टाइम भी मिठाई मिलती है और जब किसी का तलाक नहीं हो रहा होता और वो वाला तलाक हम करवा देते हैं तो वहाँ भी हमें मिठाई मिलती है। तो हमारा तो फ़ायदा होगा, लेकिन मैं अपने फ़ायदे के लिए नहीं, मैं तो आपके फ़ायदे के लिए कह रहा हूँ। भगवान ना करे कभी किसी की नौबत आए तलाक लेने की, आप पहले तो इंश्योर कर लो आपका जो पार्टनर है जिसके साथ आप शादी करना जा रहे हो वो आपके लायक है ना, और आप दोनों की कंपैटिबिलिटी जीवन भर चलेगी ना, कहीं आप सुहाने सपने देख के तो नहीं इसमें घुस रहे। और एक बार कोशिश करना अपने माँ बाप को अवगत करा दो आप इस सब से कि आप इस इंसान को पसंद करते हो और आप इससे शादी करना चाहते हो। अगर माँ बाप नहीं मानते तो आप यहाँ पे आना, क्योंकि शादी करना बहुत आसान है, शादी को बाद में उसकी ये जो दिक्कतें हैं उसको झेलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और दूसरी बात मैं आपको एक और कह रहा हूँ, माँ बाप जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरी उनसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर सिर्फ एक अंतर जाति है उसकी वजह से आप बच्चों की शादी रिजेक्ट कर रहे हो, गलत है, क्योंकि कानून भी इसको गलत मानता है और वैसे भी ये गलत है। कोई किसी की जाति छोटी या बड़ी होने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, उस इंसान को जानो, इंसान सारे एक होते हैं, जातियां तो इंसान की बनाई हुई हैं, भगवान ने सब इंसानों को एक जैसा बनाया। तो खैर इस सब में नहीं पढ़ते, आ, मैं आप लोगों को ये बताऊंगा इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, सुप्रीम कोर्ट के लेटेस्ट गाइडलाइन क्या आए हैं कोर्ट मैरिज को लेके। आज 2020 है, 2020 के जनवरी में इसके लेटेस्ट अपडेट क्या है, कितना टाइम लगता है, क्या कुछ होता है और कौन से एक्ट में होगी। आ, इसकी शुरुआत करते हैं, एक्ट से बताता हूँ। इसकी एक्ट होती है स्पेशल मैरिज एक्ट 1954। इसके तहत आपकी कोर्ट मैरिज या फिर जिसको Marriage registration बोलते हैं वो होती है। टाइम कितना लगता है आजकल तो आप अगर अच्छे एक्सपीरियंस वकील से मिलोगे तो वो सिर्फ एक दिन के अंदर, एक दिन क्या सिर्फ चार घंटे के अंदर अंदर आपको Marriage registration सर्टिफिकेट मिल जाता है। खर्चा भी बहुत कम आता है, मतलब नॉमिनल, जिसको कोई इंसान अफोर्ड कर सकता है। आप लोग आजकल जितने का मोबाइल लेते हो ना, एक वो मोबाइल की रेंज के अंदर अंदर आप लोग ये Marriage registration सर्टिफिकेट ले सकते हो। और इसके लिए आपको क्या करना होता है, कोर्ट से एक प्रोटेक्शन वारंट भी ले लेना चाहिए। प्रोटेक्शन वारंट क्यों ले लेना चाहिए? आप लोगों ने बहुत सारे केसेस सुने हैं जिसमें मार पिटाई हो जाती है शादी करने के बाद, जो अड़ोसी पड़ोसी या माँ बाप या रिश्तेदार पकड़ के पीट देते हैं बच्चों को कि तुमने क्यों कर ली शादी, और कई बार झूठे मुकदमे भी दर्ज हो जाते हैं। तो आपको एक प्रोटेक्शन वारंट भी ले लेना चाहिए। आपको कागज़ क्या लगेंगे, बहुत ही नॉमिनल से कागज़ इसके लिए लगते हैं। कागज़ में आपका एक, अगर आपके पास कोई पहचान पत्र है तो वो लग जाएगा, आपके पास आधार कार्ड है तो वो लग जाएगा, एड्रेस प्रूफ है। वैसे आधार कार्ड हो तो भी सफिशेंट होता है, किसी किसी रजिस्ट्रेशन ऑफिस में सिर्फ आधार कार्ड सफिशेंट है। किसी किसी केस में हमारे से एफिडेविट भी लिया जाता है इसके लिए, लेकिन कुछ एलिजिबिलिटी है, ये भी ध्यान कर लो। एलिजिबिलिटी क्या होता है कि लड़की की उम्र 18 साल होनी चाहिए, लड़के की उम्र कम से कम 21 साल होनी चाहिए, और उन दोनों के बीच में वो लड़का लड़की ही होने चाहिए, वो समलैंगिक रिश्ता होगा तो शादी नहीं हो सकती। और उन दोनों के बीच में कोई प्रोहिबिटेड रिलेशन नहीं होना चाहिए, जैसे भाई बहन का रिलेशन होता है, जैसे किसी बुआ के साथ कुछ ऐसे भी केसेस आते हैं, तो वो प्रोहिबिटेड रिलेशन नहीं होना चाहिए, वो आपको वकील बता देगा अगर उस तरीके का कोई रिलेशनशिप होगा तो। और, और क्या चीज़ होती है जी इसके अंदर एलिजिबिलिटी के अंदर, और आपकी पहले से कहीं पे शादी नहीं हुई होनी चाहिए। अगर पहले से कोई शादी हुई हुई है तो या तो वहाँ पे आपका डाइवोर्स हुआ होना चाहिए, और अगर डाइवोर्स हुआ हुआ नहीं है तो आपका पार्टनर या तो एक्सपायर हो गया हो तब आप ये शादी कर सकते हो, अदरवाइज़ आपने शादी कर ली इन कंडीशंस के अलावा तो वो इलीगल कहलाएगी आपकी शादी। तो अगर आप ये कंडीशंस फुलफिल करते हो, इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हो, तो आपको रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज के ऑफिस में एक एप्लीकेशन देनी होती है। वो एप्लीकेशन जब वहाँ पे जाती है तो आपको एक डेट मिल जाती है, आपकी शादी का एक नोटिस कि आप दोनों शादी करना चाहते हो, इसका एक नोटिस वहाँ नोटिस बोर्ड पे लगा दिया जाता है, कुछ दिन के लिए वहाँ पे लगा दिया जाता है। अगर उस पर ऑब्जेक्शन आना होता है तो ऑब्जेक्शन आ जाता है, और ऑब्जेक्शन अगर ना सुनने लायक हो तो उस ऑब्जेक्शन को रिजेक्ट करके रजिस्ट्रार जो होता है आपको एक तारीख पे बुलाता है और आप दोनों के सिग्नेचर करा के अपने सामने आपको एक Marriage registration सर्टिफिकेट दे देता है। लेकिन आपको एक और बात बता दूं, कोर्ट मैरिज नाम की कोई चीज़ वैसे नहीं होती, Marriage registration होती है। तो कोर्ट मैरिज ना होके आप लोगों को क्या करना होता है, अगर आप एक हिंदू हो तो आपको हिंदू रीति रिवाज से आपको शादी कर लेनी चाहिए किसी मंदिर में जाके। अगर आपको नहीं पता उसकी प्रक्रिया का, तो उसकी प्रक्रिया बताने के लिए आपको एक, जब भी आप किसी एडवोकेट से संपर्क करोगे तो वो आपको बताएंगे कि फलां फलां मंदिर में चले जाओ। जैसे आर्य समाज में आप जा सकते हो, वहाँ पे जाके दो विटनेस के साथ आपकी शादी हो जाएगी।
आप और भी मंदिर में जाके या क्या प्रक्रिया उसके लिए करनी है वो भी आप लोगों को बता दिया जाएगा। कैसे आपको फोटोग्राफ, आप उसकी फ़ोटोग्राफ कहाँ से आपको लेनी है शादी की, वो सारी चीज़ें आपको मैरिज रजिस्ट्रार के ऑफिस में देनी पड़ेंगी। ये सारी चीज़ें तो वो आप दोगे और रजिस्ट्रार आपके सिग्नेचर करा के आपको दे देगा। एक दूसरा क्या है, उसके अंदर एक प्रूफ भी देना पड़ता है कि आप अगर किसी दूसरे शहर में जाके शादी कर रहे हो, ज़्यादातर लोग दूसरे शहर में जाके शादी करते हैं, अगर आप किसी दूसरे शहर में जाके शादी कर रहे हो तो वहाँ पर आप कम से कम एक महीने तक दोनों के दोनों किराए पे रह रहे हो, उसकी किराए की स्लिप भी देनी पड़ती है। ये सब कुछ कैसे करना है, इसके लिए आपको एक लॉयर बहुत आसानी से आपको गाइड करेगा। आपके डॉक्यूमेंट के नाम पे मैंने आपको बता दिया, आधार कार्ड, आपकी कुछ फ़ोटोग्राफ, शादी की फ़ोटोग्राफ। अगर आप एक मुस्लिम हैं तो आपको मौलवी की तरफ से निकाहनामा मिल जाता है, वो निकाहनामा भी आपका सफिशेंट होता है मैरिज रजिस्टर्ड कराने के लिए। और स्पेशल मैरिज एक्ट में ये होता है, ज़्यादातर केसेस में देखा गया है कि अंतरजातीय होते हैं या दूसरे रिलीजन के अंदर ये विवाह होते हैं, और इसमें आपको कोर्ट से एक प्रोटेक्शन वारंट भी लेके दिया जाता है। आपका जो लॉयर होगा, जिसको भी आप हायर करोगे, अगर आपको कोई लॉयर नहीं सूझता, आपको ऐसा लगता है कि मेरे बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसके अंदर जाने से पहले, पहली बात तो आपको बता दूं, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी पीछे ना एक केस आया था, शक्ति वाहिनी करके, Shakti Vahini versus Union of India. उस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी गाइडलाइन दे दी, सभी स्टेट की पुलिस को वो गाइडलाइन दे दी गई, स्टेट हेड्स को बताया गया और उन्होंने पुलिस को ये गाइडलाइन दे दी है कि पुलिस आपकी प्रोटेक्शन को इंश्योर करेगी, लेकिन फिर भी आपको प्रोटेक्शन वारंट अगर कोर्ट से मिल जाता है, आपको ये लोअर कोर्ट से भी मिल सकता है और आपको हाई कोर्ट से भी मिल सकता है। हाई कोर्ट से बहुत जल्दी मिल जाता है आपको, और आपके घर वालों तक नोटिस भी नहीं जाता। जब आपको ये प्रोटेक्शन वारंट मिलता है तो आपके घर वालों को भी नोटिस नहीं जाता, और घर वालों को नोटिस नहीं जाता अगर, तो आपको ये प्रोटेक्शन वारंट मिलने के बाद अगर आपको कोई पुलिस पकड़ती है या आपको कोई भी बात ऐसी होती है तो आप वो प्रोटेक्शन वारंट दिखा सकते हो। और दूसरा क्या है कि ये जो केस था Shakti Vahini versus Union of India, उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइन दी, और वो गाइडलाइन ऐसी थी कि ये जो Love marriage करना चाहता है, जो भी कपल आपस में जो शादी करना चाहते हैं, उनकी प्रोटेक्शन के लिए कहा गया। ये जो खाप पंचायत लोगों के गले उड़ा देती थी और ऐसी बात करती थी कि इन्होंने अगर अंतरजातीय विवाह कर लिया या एक ही गाँव के अंदर शादी कर ली या दूसरी जात में शादी कर ली तो उसको मार देंगे, तो पुलिस आइडेंटिफाई करेगी उनकी बैठकों में जाके कहीं वो ऐसी प्लानिंग तो नहीं कर रहे, और अगर ऐसी कर रहे हैं तो वहाँ पे धारा 144 लगाई जाएगी और आप डीएसपी, आप सॉरी आप एसपी के पास जाके पेश हो सकते हो कि हमें शादी करनी है और हमें प्रोटेक्शन दी जाए। पुलिस की तरफ से आपको सेफ होम प्रोवाइड किया जाएगा, आपको किराए पे रहने के लिए सस्ते किराए पे भी पुलिस आपका प्रबंध करा सकती है आपको रहने के लिए। ये सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है।
अगर आपके माँ बाप को भी कोई परेशान कर रहा है, आपने किसी गांव में जाके ये कोर्ट मैरिज कर ली और परिवार वालों को परेशान किया जा रहा है, तो आपके परिवार को भी प्रोटेक्शन दी जाएगी। और आप अगर किसी के खिलाफ एफआईआर कराना चाहते हो, आपके साथ मार पिटाई हुई है, तो वो एफआईआर भी इसके अंदर लॉन्च की जाएगी। अगर पुलिस आपके उप-, आपके इसके अंदर कार्रवाई नहीं करती और आप पुलिस की कंप्लेन कर देते हो तो पुलिस के ऊपर भी कार्रवाई होगी बड़ी तेज़ी से। और अगर कोई ऑनर किलिंग का कोई केस आ गया है जहां पर ऑनर किलिंग की वजह से, ऑनर किलिंग क्या होता है, अपने स्वाभि-, अपने जो भी कहते हैं ना उसको कि अपने उनके समाज की बदनामी होगी, उसके चलते वो बच्चों को मार रहे हैं, तो उसके लिए भी, आ, उसके ऊपर केस दर्ज होगा। और उसके जो ट्रायल कोर्ट बनी हुई है वो बड़ी फास्ट ट्रैक कोर्ट बनी हुई है। तो ये सारे कानून आ गए हैं। और इसके साथ ही अगर आपको कोर्ट मैरिज करानी भी हो तो आप किसी वकील से मिलते हो। अब कोर्ट मैरिज या जिसको Marriage registration बोलते हैं, इसके लिए कुछ ऐसी प्रक्रिया भी है जहां पर वकील आपको मदद करेगा। सिर्फ चार घंटे के अंदर अंदर आपको ये सर्टिफिकेट इशू हो जाएगा, सिर्फ चार घंटे के अंदर, और बहुत ही नॉमिनल फीस के अंदर। जितने का एक मोबाइल आता है उस, उस फीस के अंदर आपको ये सारा काम हो जाएगा और चार घंटे का वक्त लगेगा, जिसमें प्रोटेक्शन वारंट भी आप लोगों को मिल जाएगा और सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड की जाएंगी। आ, मैं ज़्यादातर केसेस में अपना फ़ोन नंबर या अपना ईमेल आईडी नहीं देना चाहता, लेकिन फिर भी इस केस को लेकर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। मैं अपना ईमेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आपको अगर कोर्ट मैरिज करनी है, उससे रिलेटेड कुछ सवाल हैं आपके, तो आप उसका जो सब्जेक्ट है ईमेल का उसमें लिख के भेजिएगा कोर्ट मैरिज हेल्प, और वो मेल आप मुझे भेजिएगा। मेरी कोशिश बनेगी जितने मैं जवाब दे सकूंगा मैं पूरे मन से दूंगा, जहां ना दे पाऊँ उसके लिए पहले से माफ़ी मांग लेता हूं। भगवान आप सबका जीवन खुश रखे, सुरक्षित रखे, और अगर आप शादी करना चाहते हैं आपका जीवन मंगलमय हो और खुशियाँ ही खुशियाँ आपके जीवन में भर जाए। वीडियो अगर मेरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ बहुत सारे लोगों को शेयर करना, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों की ये प्रॉब्लम है, वो शादी करना चाहते हैं, डरे हुए हैं। आप बेफिक्र हो जाओ जी, कानून आपके साथ खड़ा है। आप एक वकील हायर करो, अच्छे से अच्छा वकील हायर करो और वो आपको गाइड करेगा। आप हमारी कोई जानकारी लेना चाहते हो तो नीचे आप मुझे ज़रूर मेल करना। God bless you, take care, bye bye.